नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मोटिवेशन की धारा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, प्रेयर और विश्वास में वो शक्ति होती है कि जब आप दूसरों के लिए प्रार्थना करते हैं और आपका उस पर पूरा भरोसा होता है, तो यकीन मानिए कि उस व्यक्ति के दिल में जो आपके लिए नेगेटिविटी है उसे पूरी तरह से आप बदल सकते हैं और इससे मिलने वाले रिजल्ट आपको चौंका देंगे। आप इस पर उसी तरह से बिलीव कर सकते हैं जैसे कि ज़मीन में बोया हुआ एक बीज, ये एक टाइम पर तेज़ी से बढ़ता है, वो एक दिन ज़मीन से बाहर जरूर निकलता है। इसी तरह से आप अपने मन में बीज बो दें, इसे उम्मीद और डिटर्मिनेशन का पानी और खाद दें कि एक दिन जरूर फलेगा फूलेगा। खुद को बार बार विश्वास दिलाते रहें कि आपका अवचेतन मन कुछ भी कर सकता है, क्योंकि हमारा अवचेतन मन विश्वास पर काम करता है। यहाँ केवल एक ही उपचार शक्ति है और वो है हमारा अवचेतन मन। एक बार आप इसे किसी भी चीज़ के लिए विश्वास दिला सकते हैं तो आप कुछ भी कर सकते हैं, चाहे आपकी विश्वास करने की जो चीज़ है वो असली है या फिर नकली, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपको दोनों ही कंडीशन में उसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। जिस अंधविश्वास के बारे में आप सुनते हैं उसके पीछे अवचेतन मन ही काम करता है। इसलिए कहा जाता है कि आप जिस भी चीज़ पर विश्वास करते हैं, चाहे वो असली है या फिर नकली, चाहे वो आपका अंधविश्वास ही क्यों ना हो, आपको उससे रिजल्ट जरूर मिलेगा। चाहे आपको कोई लाइलाज बीमारी है और आप किसी साधु संत की भभूति पर विश्वास करते हैं कि वो आपको ठीक कर सकता है, तो वो भभूति आपको जरूर ठीक कर देगी, क्योंकि आप वो सुझाव अपने सबकॉन्शियस माइंड को देते हैं और सबकॉन्शियस माइंड वही करता है जिस पर आप विश्वास करते हैं। जिन चीज़ों को सोचकर आप खुश होते हैं, सबकॉन्शियस माइंड उसे पूरा करने में लग जाता है। दोस्तों, एक पुरानी कहावत है कि डॉक्टर तो घाव की पट्टी करता है, लेकिन उसे ठीक ईश्वर करता है। आप डॉक्टर के पास इसलिए जाते हैं क्योंकि आप ऐसा विश्वास करते हैं कि वो डॉक्टर आपको ठीक कर सकता है। मेरा यकीन मानिए कि अगर आप किसी डॉक्टर की काबिलियत पर शक करते हैं, आपको ऐसा लगता है कि वो डॉक्टर आपको ठीक नहीं कर सकता और किसी मजबूरी के कारण बीमार होने पर आप उसके पास जाते हैं, तो चाहे वो डॉक्टर आपको कितना भी अच्छा ट्रीटमेंट क्यों ना दे दे, आप उसकी दवाइयों से कभी ठीक नहीं होंगे। लेकिन इसके उल्टे अगर आप किसी ऐसे डॉक्टर के पास जाते हैं जिसे कम एक्सपीरियंस है, लेकिन आपका उसके ऊपर पूरा विश्वास है कि वो आपका इलाज कर सकता है, तो वही सेम दवाइयाँ देने पर भी आप उस डॉक्टर की दवाइयों से बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। तो ये कैसे होता है? ये होता है आपके सबकॉन्शियस माइंड के थ्रू। आपने अपने सबकॉन्शियस माइंड में जो एक्सपीरियंस, जो बिलीव बिठा लिया है, ये उस पर काम करता है। क्योंकि पहले वाले डॉक्टर पर आप भरोसा नहीं करते, आपको लगता है कि वो आपको कभी ठीक नहीं कर सकता, इसलिए आप उसकी दवाइयों से ठीक नहीं होते। जबकि वही दवाइयाँ जब दूसरा डॉक्टर देता है जिस पर आपका भरोसा है, तो आप उसकी दवाइयों से ठीक हो जाते हैं। तो याद रखिए कि डॉक्टर तो सिर्फ दवाइयाँ देता है, ठीक सिर्फ आप अपने विश्वास के कारण होते हैं। हमारे सबकॉन्शियस माइंड के अंदर किसी भी बीमारी को ठीक करने की वो पावर है जिसे किसी सही व्यक्ति के द्वारा गाइड किया जाए तो ये किसी भी बीमारी को ठीक कर सकता है। और ये पावर हर एक व्यक्ति के अंदर है, चाहे वो किसी भी जाति या कम्युनिटी का हो।
इसका फ़ायदा उठाने के लिए आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको दूर दराज के किसी मंदिर में पूजा करने की ज़रूरत नहीं है, किसी चर्च से जुड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब आप अपने सबकॉन्शियस माइंड की पावर को समझ जाते हैं तो आपको कहीं नहीं जाना पड़ता। ये लॉ इस दुनिया में एग्जिस्ट करने वाली हर एक चीज़ पर एक समान लागू होती है। ये किसी के साथ भेदभाव नहीं करती। इस दुनिया के सभी धर्म किसी न किसी विश्वास को मानते हैं। इन विश्वासों को कई तरह से व्याख्या भी करी जा सकती है और इस विश्वास का एक ही रोल है, आपके साथ वही होता है जैसा आपका विश्वास होता है। जीवन में जब आपको कोई चीज़ चाहिए तो आप अपने मनपसंद धार्मिक स्थान पर जाते हैं जिस पर आप विश्वास करते हैं। आप अपने ईश्वर से उस चीज़ को मांगते हैं और आपको मिल जाती है, क्योंकि आपका विश्वास है कि उस धार्मिक जगह पर आप जो भी कुछ मांगेंगे आपको जरूर मिलेगा। याद रखिए कि इस दुनिया में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको नुकसान पहुंचा सके। कोई भी चीज़ नुकसान इस वजह से पहुंचाती है क्योंकि आप ऐसा सोचते हैं कि वो आपको नुकसान पहुंचा सकती है। क्या आपको कभी बिजली का झटका लगा है या फिर कभी आपने बिजली से खाना बनाया है? दोनों कितनी अलग-अलग बातें हैं। एक इंसान बिजली का फायदा उठाता है, लेकिन दूसरा इंसान उससे डरता है कि कहीं उसे उससे नुकसान ना पहुंचे। चीज़ एक ही है लेकिन उसका यूज़ अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग हो सकता है। तो अगर आप किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं कि वो आपको नुकसान पहुंचा सकती है तो वो आपको नुकसान जरूर पहुंचाएगी। आपकी लाइफ में ऐसी सिचुएशन और घटनाएं हो जाएंगी कि उन चीज़ों से आपको नुकसान पहुंचने लगेगा, क्योंकि आपने अपने सबकॉन्शियस माइंड को कहा है कि वो चीज़ आपको नुकसान पहुंचा दे। The power of your subconscious mind के ऑथर से एक व्यक्ति ने पूछा, ऐसा क्यों है कि मेरा ट्रीटमेंट एक पादरी ने किया? उस पादरी ने उसे कहा कि उसकी बीमारी जैसी कोई चीज़ नहीं है। पहले उसने पादरी की किसी बात पर भरोसा नहीं किया, लेकिन पादरी ने उसे शांत रहने को कहा। थोड़ी देर में वो शांत हुआ और पादरी शांति से उसके पास बैठ गया और धीमी धीमी आवाज में एक घंटे तक दृढ़ता से कहता रहा कि इस व्यक्ति के पास शांति, बैलेंस और संपूर्णता है। ये व्यक्ति पूरी तरह से स्वस्थ है। घंटों बाद उस व्यक्ति को आराम महसूस हुआ और वो हेल्थी हो गया। तो ऑथर कहते हैं कि ऐसा क्यों हुआ होगा? पादरी के पास ऐसी कोई शक्ति नहीं थी कि वो किसी की हेल्थ को ठीक कर सके। पादरी ने सिर्फ इतना किया कि उस बीमार व्यक्ति के सबकॉन्शियस माइंड को सुझाव दिया कि वो बिल्कुल हेल्थी है और उन बातों को अपने सबकॉन्शियस माइंड में पहुंचाने में उस व्यक्ति ने पादरी का पूरा सहयोग किया, जिसकी वजह से वो ठीक हो गया। और पादरी को भी इस बात पर पूरा भरोसा था कि वो उस व्यक्ति तक अपनी बातें पहुंचा सकता है, इसलिए वो पादरी ऐसा कर भी पाया। ऑथर के एक साइकोलॉजिस्ट फ्रेंड ने उन्हें बताया कि उसके लंग्स में इन्फेक्शन हो गया था। एक्सरे लेने के बाद ये पता चला कि उसे टीबी है। रात को सोने से पहले वो दृढ़ता से अपने आप से कहता था कि मेरे लंग्स की कोशिकाएं, नस, ऊतक और मांसपेशियां पूरी तरह से ठीक हैं।
मैं ठीक हो रहा हूँ, मैं एक हेल्दी इंसान हूँ। जाहिर सी बात है कि ये बनावटी बातें थी जो वो अपने आप से कह रहा था, क्योंकि बीमारी तो उसे थी। वो लगभग एक महीने तक अपने आप को ऐसा विश्वास दिलाता रहा, इस तरह की अफर्मेशन करता रहा। एक महीने के बाद जब उसके एक्सरे लिए गए तो वो पूरी तरह से ठीक था। उसने बताया कि वो इन शब्दों को सोने से पहले कहता था, क्योंकि हमारा अवचेतन मन सोने के समय ज़्यादा एक्टिव होता है, इसीलिए अपने सबकॉन्शियस माइंड को कुछ अच्छा काम करने के लिए सोने से पहले ही कहना चाहिए। तो दोस्तों, आपको चाहे कैसी भी बीमारी क्यों ना हो, आप उसका नाम लेना बंद कर दीजिए, आप उस बीमारी के बारे में सोचना बंद कर दीजिए, आप ठीक होने के बारे में सोचिए, क्योंकि जब आप अपनी बीमारी के बारे में सोचते हैं तो आप अपनी बीमारी को बढ़ाते हैं, और जब आप अपने हेल्दी रहने के बारे में सोचते हैं तो आप अपनी हेल्थ को ठीक करते हैं। अगर आप लगातार अपने दर्द और उनके सिम्टम्स के बारे में बात करेंगे तो आपका दर्द और उनके सिम्टम्स ज़्यादा दिखाई देंगे। हमारे मन का नियम है कि हम जिस भी चीज़ के बारे में सोचते हैं वो चीज़ें हमारे आसपास ना होने के बावजूद भी अपना आकार लेने लग जाती हैं और एक दिन हमारे सामने साक्षात प्रकट हो जाती हैं। तो अगर आप सोचना ही चाहते हैं, अगर आप विश्वास ही दिलाना चाहते हैं, तो आप ऐसी चीज़ों के बारे में सोचिए जो आपको खुशियाँ देती हैं। तो दुख और चिंता को छोड़कर प्रॉस्पेरिटी की तरफ आगे बढ़िए। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगती है मुझे comment करके ज़रूर बताइए, क्योंकि आपका एक comment मेरा मोटिवेशन बढ़ाता है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।